अच्छा जी, so we were discussing how we can use Prezi quick record. जब आपने क्विक रिकॉर्ड के ऊपर क्लिक किया तो आपके पास ये स्क्रीन आ जाती है, जिस स्क्रीन के ऊपर आप इजीली अपनी वीडियो और अपना कंटेंट यहाँ से जो है वो टाइप भी कर सकते हैं। और अभी हमने फिर इसको एक्सप्लोर किया था कि हम किस तरह इंपोर्ट कर सकते हैं अपना कंटेंट। फॉर एग्जांपल आपके पास ऑलरेडी पावर पॉइंट बनी हुई है किसी कंटेंट की and you want to use that content to present to make a video, तो आप सिंपली यहाँ पे इंपोर्ट पे जाएंगे और आपने इंपोर्ट फ्रॉम कंप्यूटर से आपने अपनी प्रेजेंटेशन, चाहे वो गूगल ड्राइव के ऊपर पड़ी हुई हो या वो आपके जो है वो पीसी के ऊपर पड़ी हुई हो, आप अपलोड कर देंगे। सो नाउ मैंने अभी रिसेंटली मैंने ये भी अपलोड करा था मैं, तो ये मेरी प्रेजेंटेशन अपलोड हो गई है, ठीक है। सो मेरा एग्जिस्टिंग कंटेंट है, फॉर एग्जांपल मैं इसी के ऊपर मैं वीडियो रिकॉर्ड करना चाहता हूँ। और वीडियो के लिए आपको अगेन बताता चलूँ कि जो अभी जो आप बाकी प्रेजी की वीडियोस देखेंगे उसके अंदर भी उन्होंने रिसर्च से ये साबित किया है और based on analytics of Coursera, आपको पता है जब से कोविड आया उसके बाद ऑनलाइन लर्निंग बहुत ज़्यादा हो गई है ना। उसके अंदर जो कुछ टिप्स उन्होंने बताई हुई हैं वो ये बताई हुई है कि आपके पास जो भी वीडियो होती है वो एंगेजिंग ज़्यादा तब बनती है जब आपकी प्रेजेंस भी होती है उसके अंदर। तो वो हाईली रिकमेंड करते हैं रिसर्च के अंदर कि वीडियो के अंदर सिर्फ कंटेंट स्टूडेंट को एंगेज नहीं करता, जो ह्यूमन है या टीचर की साइकोलॉजी या टीचर की प्रेजेंस है वो भी उसको एंगेज बनाती है, ठीक है। तो टीचर की प्रेजेंस, फिर टीचर का आई कांटेक्ट, ठीक है। अब आई कांटेक्ट में भी थोड़ा सा वीडियो में ख्याल ये करना होता है कि जिस तरफ कैमरा है, फॉर एग्जांपल देखें अभी मैं अगर कंटेंट की तरफ देखता हूँ, so I am not in eye contact with you, ठीक है। अगर मैं अगर मैं एक कैमरे की तरफ देखूंगा और if I look at the camera, जहाँ पे ये कैमरा आ रहा है, तो फिर आपको ऐसा लगेगा कि मैं आपकी तरफ जो है वो आई कॉन्टैक्ट, तो ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो तब बनेगी व्हेन आप थोड़ा सा कंटेंट पीछे देख लें और जिसमें जब आप बात कर रहे हो तो फिर आप जो है वो कैमरे की तरफ देख के बात करें, तो आपका जो है वो ज़्यादा कंटेंट जो है वो अपीलिंग बनेगा, ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनेगा। अच्छा, अभी इसके अंदर देखें रहते हुए हम नॉर्मली जिसे हम स्लाइड करते हैं, अब हमारी वीडियो भी आ रही है और साथ ही आपके साथ कंटेंट भी आ रहा है। आप साथ ही देखें यूं करते रहेंगे तो आपका कंटेंट जो है वो उसके मुताबिक चेंज होता रहेगा और आप जिस भी टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं तो आप वो बात कर सकते हैं। इवन आप चाहते हैं कि इस कंटेंट को फुल स्क्रीन करें तो आप यहाँ पे इसके ऊपर बात करूंगा तो ये फुल स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा। सो जस्ट लाइक जिस तरह टीवी के ऊपर रिकॉर्डिंग हो रही होती है तो आप एक बात करेंगे हाँ जी कि आज के इस टॉपिक में इस रिसर्च के अंदर जैसा आपको नज़र आ रहा है कि डिस्टेंस एजुकेशन के ऊपर बात होगी, फिर उसके बाद असेसमेंट के ऊपर, फॉर्मेटिव असेसमेंट और मोबाइल असेसमेंट के ऊपर जो है वो बात की जाएगी। इसी तरह कुछ हम स्टैट्स देख लेते हैं। स्टैट्स, अब जब मैं स्टैट्स को बात कर रहा हूँ तो फिर मैं इसको फुल स्क्रीन कर दूँ ताकि वो विजुअली लोगों को नज़र आए। So this is another method of, लेकिन आपने ये रिकॉर्ड कब करना है, जब आपने यहाँ पे क्लिक करने। अभी ये सिर्फ सेटिंग है, ये रिकॉर्डिंग नहीं हो रही, ठीक है। जब हम इस प्रैक्टिस एंड रिकॉर्ड करेंगे तब आपकी वीडियो रिकॉर्ड होगी और आप उसको फर्दर डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम देखते हैं इसमें एक और इंटरेस्टिंग फीचर ये है कि जो आपका जितना पिछला काम था Prezi प्रेजेंट का और Prezi Design का, वो भी आप इसके अंदर इंटीग्रेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर इसको क्लोज करता हूँ, ठीक है, इसको मैं कहता हूँ न्यू मैंने बनानी है, वापस फ्रेश उसमें आ जाता हूँ, पिछला वाला मैं सारा डिस्कार्ड कर देता हूँ। <clears throat> चलिए अब इसके अंदर मैं इंपोर्ट के ऑप्शन में जाता हूँ तो यहाँ पे अच्छा डेस्कटॉप के अंदर आ रहा होगा मेरा, मैं देख लेता हूँ पहले। वापस में हम आते हैं Prezi के ऊपर, डैशबोर्ड के ऊपर, जहाँ पे हमने क्विक रिकॉर्ड के ऊपर गए थे हम। अभी हम आते हैं कि यूज Prezi प्रेजेंट, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे आपने जितनी भी वीडियोस बनाई होंगी, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे Prezi प्रेजेंट के थ्रू भी जा सकता हूँ, या यहाँ पे जाता हूँ तो तब भी वो मेरे ख्याल से उसी, उसी तरफ ले जाएगा। हाँ, ये एक इसमें जो सबसे बेस्ट आप कह लें वीडियो बनेगी या इंटरेस्टिंग वीडियो बनेगी, वो ये बनेगी कि आपने अपनी प्रेजेंटेशन, ठीक है, आपने अपनी प्रेजेंटेशन किस पे बनाई हुई होगी, Prezi प्रेजेंट के ऊपर बनाई हुई होगी, और आप उसी की वीडियो बनाना चाह रहे हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसा मेरी बहुत सारी प्रेजेंटेशन बनी हुई है और अब मैं चाहता हूँ कि मैं इन्हीं में से इसको मैं प्रेजेंट करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, Prezi Video के अंदर रहते हुए मैं यूज़ करूँगा ऑप्शन यूज़ Prezi प्रेजेंट। उससे क्या होगा कि वो जो कंटेंट, अभी हमने दो तरह का कंटेंट देखा, एक कंटेंट वो है जो हमने रन रियल टाइम के ऊपर या रन टाइम के ऊपर हमने बनाने की कोशिश की, उसके बाद हमने आ, कोई पावर पॉइंट थी वो हमने इंपोर्ट की, ठीक है, उसको भी प्रेजेंट कर सकते हैं। और लेकिन थर्ड जो सबसे बेस्ट मेथड है या रिकमेंडेड मेथड है वो ये है कि आप आपकी प्रेजेंटेशन जो ऑलरेडी Prezi प्रेजेंट पे बनी हुई है उसको इस्तेमाल करें। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देखें वो मुझे तमाम प्रेजेंटेशन दिखा रहा है जो मैंने Prezi प्रेजेंट के ऊपर बनाई हुई है, ठीक है। फॉर एग्जांपल अब मैं इस वाले की बात करता हूँ, स्पेशल लर्निंग एनालिटिक्स की प्रेजेंटेशन है फॉर एग्जांपल, इसको मैं कहता हूँ इंपोर्ट। अब मैं चाह रहा हूँ कि मैं इसी प्रेजेंटेशन को यूज करते हुए अपनी वीडियो बनाऊं, ठीक है। अब वो मुझे दो मेथड दे रहा है, वो कह रहा है क्या आपने सिर्फ प्रेजेंटेशन को इस्तेमाल करके प्रेजेंट करना है, जिसका नॉर्मली हम करते हैं, जो आप बात कर रही थी कल जिस हम वॉइस ओवर करते हैं पावर पॉइंट के ऊपर ना, तो आपकी वीडियो नहीं आ रही होती। तो एक तो मेथड ये हो सकता है, लेकिन एक मेथड ये हो सकता है, ये जो इंटरेस्टिंग मेथड है जो कि वैसे नॉर्मली हम यूज़ नहीं कर रहे होते, जिसमें आप भी आ जाए, ठीक है, वीडियो भी आ जाए और कंटेंट भी आ जाए। क्योंकि नेचुरली हाईली रिकमेंडेड जिस तरह वीडियो होता है कि आपने अपनी विजुअल लेके आनी है, लेकिन प्रॉब्लम ये होता है कि कंटेंट भी साथ आने के लिए आपको एडिटिंग की जरूरत पड़ती है, तो हम इसलिए जो हम हम उस तरह नहीं कर पाते, हमारे पास एडिटर्स नहीं होते। तो प्रेजी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है कि आप being a teacher run time के ऊपर वीडियो एडिटर खुद बन जाए, ठीक है। तो अब ये वाला मेथड है जिसमें आप भी होंगे और आपकी प्रेजेंटेशन भी होगी और प्रेजी वाली प्रेजेंटेशन होगी। अब मैं इसको अगर कंटिन्यू करता हूँ, यहाँ पे मैं अपना कैमरा अलाउ करता हूँ। अब आप देखते हैं कि उसने क्या किया, ये प्रेजेंटेशन आ गई और प्रेजेंटेशन के अंदर ही वीडियो भी आ गई। अब आप प्रेजेंटेशन के अंदर इंटीग्रेट हो चुके हैं, ठीक है। और आपने कंटेंट इसको मैंने थोड़ा सा एडजस्ट ऑटोमेटिक किया हुआ है, अदरवाइज आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं ताकि कंटेंट आपका एक साइड पे हो जाए। अदरवाइज आप इसको कैमरे को अलाइनमेंट ऐसी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि मैं इस जगह पे बैठ जाऊँ, ठीक है, ताकि मेरा कंटेंट भी विजिबल हो और मेरी आ, जो फेस है वो भी विजिबल हो। और इसको मैं फिर यहाँ से जो है क्रिएट वीडियो पे जाऊँगा, ठीक है, रिकॉर्ड वीडियो में जाऊँगा। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ, या लाइव भी जा सकते हैं, ठीक है, रिकॉर्ड वीडियो पे जाते हैं हम फिलहाल। अब आपका देखें वही स्क्रीन खुल रही है क्विक रिकॉर्ड वाली, लेकिन इसके अंदर एडिशन क्या हो रहा है, बाय डिफॉल्ट आपका प्रेजी की जो प्रेजेंटेशन है वो इंपोर्ट हो रही है। थोड़ा सा टाइम लोडिंग में लेगी, उसके बाद जो है वो आपकी तमाम स्लाइड्स आ जाएंगी और आपकी वीडियो भी उसके अंदर इंटीग्रेट हो जाएगी। इसको मुझे लगता है बंद करना पड़ेगा क्योंकि वो कैमरा फिलहाल यहाँ पे यूज हो रहा है। अच्छा जी, इसको हम करते हैं क्लोज। और ठीक है, कैमरे वाला ये इंपॉर्टेंट है, ये इशू अक्सर लोगों को आता रहता है कि कैमरा एट एक वक्त में एक जगह यूज हो रहा होता है, तो अगर आपका कैमरा कहीं और यूज हो रहा है, यूटिलाइज हो रहा है, so you can not use it in other.
ठीक है, अब देखें कैमरा यहाँ पे लोड हो चुका है। अब जो प्रेजेंटेशन हम यहाँ पे कंटेंट बना रहे थे, यहाँ पे इस कंटेंट के अंदर आपका प्रेजी का सारा कंटेंट आ गया। तो now you can for example अब ये मेरी प्रेजेंटेशन है जो कि मैंने प्रेजी पे बनाई हुई है। So within the presentation this is the interesting part कि आप अब आप इसको रिकॉर्ड करें और रिकॉर्ड करते हुए जो है फॉर एग्जांपल मैं अब प्रेजी की तरह देखें इंटरेस्टिंग, मैं कहूँगा okay now we are going to talk about the introduction. अब इंट्रोडक्शन में देखें आपकी प्रेजेंटेशन भी आ गई है और आप बैकग्राउंड पे आप भी हैं। फॉर एग्जांपल आप इसी दौरान अपने स्क्रीन को ऑफ करना चाहते हैं या इस तरह मतलब कि आप भी आ रहे हैं, इसको ऑफ करेंगे तो आपका कंटेंट खत्म हो जाएगा और आप आ जाएंगे। So you can run time, you can make such changes and talk about different things. For example अब ये मैं रिसर्च अपनी प्रेजेंट करूं तो ये उसी तरह स्लाइड पे चलती रहेगी जिस तरह एक प्रेजी के मोड पे जो है वो चल रही होती है। ठीक है, इस मोड के अंदर देखें आप भी आ रहे हैं वापस, और या आप डायरेक्टली भी किसी उस पर जा सकते हैं यहाँ पे क्लिक करके जिस भी टॉपिक पर बात करनी है आपने। So this is an interesting way कि आपकी वीडियो भी पीछे आ रही होगी और आप कंटेंट को भी साथ साथ डिस्कस कर सकते हैं। इवन कंटेंट को ऑफ करना है और आपने अपनी विजुअल लेके आनी है तो रन टाइम के ऊपर आप यहाँ पे ऑन ऑफ करके, लेकिन ये काम आपने रिकॉर्डिंग पे क्लिक करने के बाद करना है। ठीक है, यहाँ पे वापस मैं आ जाता हूँ होम पेज के ऊपर और होम पेज के ऊपर इस तरह आप डिस्कस कर सकते हैं। आपका कंटेंट यहाँ पे अवेलेबल होगा प्रेजी प्रेजेंट का, और उस वीडियो को फिर आप जो है वो डाउनलोड भी कर सकते हैं। मैं वापस प्रेजी पे आता हूँ इस पर, और यहाँ पे देखें डेस्कटॉप ऐप का ऑप्शन भी आ रहा है और आप अपनी डेस्कटॉप ऐप डाउनलोड करके ऑफलाइन रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं अगर प्रेजी की ऐप खोलूँ तो ये प्रेजी की ऐप देखें अभी खुली हुई है, इसके ऊपर रहते हुए भी मैं रिकॉर्ड कर सकता हूँ। वही जो मैं ऑनलाइन काम कर रहा था, so I can also do this work offline as well, जिसके अंदर मैं ये वही सेम काम है, देखें इंटरफेस भी वही है, जिसके अंदर मैं प्रेजेंटेशन अपनी इंपोर्ट भी कर सकता हूँ, पावर पॉइंट इंपोर्ट कर सकता हूँ, कोई इमेज इंपोर्ट कर सकता हूँ। ठीक है, रन टाइम के ऊपर कुछ सिर्फ टेक्स्ट डाल के यहाँ पे अब जैसा अभी मैंने आपसे बात कर रहा था during even without any presentation, for example हम जूम के ऊपर बात करें, सिर्फ प्रेजी की आपने ये डेस्कटॉप ऐप इंस्टॉल की हुई होगी, तो मैं जब अभी इसको कैमरे को बल्कि आपका अब ऑन कर देता हूँ इसमें वीडियो, ठीक है, तो अब ये देखें ये वीडियो जो मेरी आ रही है इसमें मैंने कैमरा अपना जो सिलेक्ट किया हुआ है, यहाँ पे मैं जाता हूँ आपको दिखाते हैं। सिंपल मैंने क्या करना है, यहाँ पर जो मेरा वीडियो की सेटिंग्स है यहाँ के, तो यहाँ पे मेरे पास प्रेजी कैमरा के नाम से एक ऐप आ गई, ठीक है, मतलब बाय डिफॉल्ट आप कैमरा सिलेक्शन करते हैं ना, तो मैं कह रहा हूँ ये कैमरे की जो सोर्स है वो प्रेजी कैमरा है, यानी कि ये वाला जो वीडियो सोर्स है वो वहाँ पर जाए। उससे ये होता है कि अब मेरी वीडियो भी जा रही है, मेरा जो वर्चुअल बैकग्राउंड है वो मैंने यहाँ से सेट किया हुआ है, ठीक है, अभी जूम के ऊपर सेट नहीं हुआ हुआ मेरा वर्चुअल बैकग्राउंड, ये मैंने यहाँ से सेट किया हुआ है जिसके ऊपर ये हार्ड कोडेड पीछे टेक्स्ट नजर आ रहा है, और बाकी उसके ऊपर मैं कोई टेक्स्ट डालना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे जो भी मैं आ, लिखूंगा तो आपको ये कैमरे के अंदर भी नजर आ रहा होगा, ठीक है। अभी तो मैं मैंने ये प्रेजेंटेशन शेयर की हुई है आपसे, मतलब स्क्रीन शेयर की हुई है तो आपको ये नजर आ रहा है, अदरवाइज आपको कैमरे के अंदर ही मैं यहाँ पे चीज़ें लिख सकता हूँ। So this was all about Prezi video. I hope this was interesting for you. और अब आपने ये करना है ये कि आपने भी इसी तरह एल एम एस के ऊपर जो कोर्स बना हुआ है उसकी बाकी वीडियोस भी देखनी है आपने, और at the end of the this course आपने असाइनमेंट Prezi Video की भी शॉर्ट सी वीडियो बनानी है किसी भी टॉपिक के हवाले से, और उसका लिंक शेयर करना है आपने। लिंक शेयर करने का मैं तरीका बता देता हूँ, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जब आप कोई भी चीज़ बनाते हैं तो वो आपकी प्राइवेट होती है, मतलब कि उसमें आप कोई और बंदा एक्सेस नहीं कर सक रहा होता, क्योंकि आप लिंक शेयर करेंगे उसको आप फिर वो आप दूसरों के साथ उसको दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डैशबोर्ड खोल लेता हूँ। फॉर एग्जांपल ये अब मुख्तलिफ वीडियोस मैंने बनाई हुई है, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये एक वीडियो बनाई हुई है। फॉर एग्जांपल वीडियो बनाने के बाद अभी मैंने इसको पब्लिक किया हुआ है, यहाँ पे आप क्लिक करते हैं डॉट्स के साथ और शेयरिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करते हैं, ये लिंक आता है। आप जिसको भी लिंक देंगे वो व्यू कर सकेगा। और अगर आप चाहते हैं कि ये पब्लिकली जो प्रेजी की गैलरी है उसके ऊपर भी नजर आता रहे तो आप इसको पब्लिक या प्राइवेट कर सकते हैं, ठीक है। प्राइवेट करूंगा तो ये सिर्फ जिसके पास लिंक होगा उसको विजिबल होगी, पब्लिक कर दूंगा तो if you want to make your video public so it can be public. If you want to make it reusable, for example आपने जो कंटेंट या जो थीम अप्लाई की है आप चाहते हैं कि और बंदा भी यूज़ कर सके उसको, तो आप इसको भी अलाउ कर देंगे, सो आप इसको रीयूज भी कर सकते हैं। इसी वीडियो को एम्बेड करना चाहते हैं, एम्बेड पे क्लिक करते हैं तो आपका ये कोड आ जाएगा और आप इसी कोड को अपने एल एम एस के ऊपर, अपनी वेबसाइट के ऊपर डाल के उसको एम्बेड कर सकते हैं। So it is very flexible in a kind कि आप इसकी शेयरिंग, कोलैबोरेशन, ठीक है, उसके अंदर फर्दर जो है वो प्रोग्रेस कर सकते हैं। So this was all about Prezi. अब आप uh, इसमें हवाले से आपको कोई क्वेश्चन हो, यहाँ पे मैं बल्कि लिख देता हूँ एनी क्वेश्चन और फीडबैक। जी जी, this was all session. अब आपको कोई सवाल है, कोई ओवरऑल तीनों में से कोई सवाल है, Prezi present, Prezi video, Prezi design के हवाले से, इवन सर्टिफिकेशन के हवाले से, मैंने आगे जो एल एम एस के ऊपर लिंक्स दिए हुए हैं उसी लिंक्स के जरिए से आपने पहले तो बेसिक अकाउंट बनाना है, उसके बाद जो लिंक दिया हुआ है उसी लिंक के ऊपर आपने अप्लाई कर देना है फॉर नाइन्टी डेज ट्रायल। आपको एडीयू प्लस जो लाइसेंस आपका थ्री डॉलर वाला वो आपको फ्री में नाइन्टी डेज के लिए मिल जाएगा। और uh, उसी में जो पहला लिंक है प्रेजी सर्टिफिकेशन का, जो ऑफिशियल प्रेजी सर्टिफिकेशन है उसके ऊपर भी आप वो फॉर्म फिलअप कर लें तो वो आपको एक लिंक ईमेल आएगा ऑफिशियल प्रेजी की तरफ से, उसमें इन्हीं असाइनमेंट्स को आपने जो है वो जो मैंने तरतीब दी है उन्हीं को आप यूज़ करके प्रेजी की सर्टिफिकेशन जो बैच भी ले सकते हैं।
सर अस्सलाम वालेकुम सर अ, मैंने ये पूछना था कि जो हमारे टास्क हैं जो हमने प्रोजेक्ट अपने सबमिट करवाने हैं क्या इनमें टाइम रिलैक्सेशन हमें मिल सकती है या ये टाइम बाउंड है हमने इन्हीं टाइम में इनको सबमिट करवाना है?
नहीं मिल सकती है, मैं इस वीकेंड का डाल देता हूँ ना, उसमें आगे कोशिश करें क्योंकि जितना हम ओपन फ्लेक्सिबिलिटी हमें, हम खुद सारे एजुकेटर्स हैं मोस्टली हमें पता है जब हम बिल्कुल ओपन एंडेड रख देते हैं तो मोटिवेशन नहीं रहती ना इंसान की, हमें कभी कभी अपने आप को खुद भी बॉन्ड करना पड़ता है।
नहीं नहीं।
तो ऐसा ऐसा कुछ वो हार्ड एंड फास्ट नहीं है, तो इंशाअल्लाह ताला मैं इसको मंडे तक का कर देता हूँ, तो आप लोग वीकेंड के अंदर कोशिश करें कि इसको कंप्लीट करके ताकि आप प्रैक्टिस कर लें और उसके लिंक शेयर कर लें।
जी जी।
कुछ भी इसमें वो बहुत ज़्यादा एडवांस बनाने की जरूरत नहीं है, जो भी आप इसको प्रैक्टिस करें बेसिक सा लेवल के ऊपर जो है वो प्रेजेंटेशन बनाएं किसी एक टॉपिक के ऊपर, कोई डिज़ाइन बनाएं बेसिक सा, और उसी के ऊपर कोई शॉर्ट सी वीडियो जो भी आप बनाना चाहते हैं वो बनाएं इसको।
Okay sir thank you.
जी अमजद साहब, एल एम एस का मैंने बताया था, आपने शायद आज थर्ड ईयर ज्वाइन किया है, it's okay. आपको जो एल एम एस का लिंक है, आपको ईमेल आई भी होगी, आपका ऑफिशियल जो ईमेल है, जो आप जिस आप ईमेल से आपने रजिस्टर किया हुआ है, वही ईमेल और पासवर्ड आपका जो है वो एल एम एस के ऊपर यूजर नेम एंड पासवर्ड है, उसके ऊपर वीडियोस बहुत सारी डाल दी गई हैं, कल की रिकॉर्डिंग भी डाल दी है और आज की ये वाली रिकॉर्डिंग भी मैं उसके ऊपर अपलोड कर दूंगा, उसको आप फॉलो करें इंशाअल्लाह ताला। आप बैकग्राउंड से जो हमने जितनी चीज़ें सीखी हैं प्रेजेंट वाली और डिज़ाइन वाली, वो आप देख सकते हैं उसके अंदर, ठीक है। अगर कोई इशू आता है लॉगिन में तो आप मुझे बता सकते हैं, व्हाट्सएप के ऊपर बता सकते हैं, ईमेल करके बता दें, so I will try to figure it out. Ji madam Nuzhat, Shiraz, madam doctor Farkhanda, madam Tooba, miss Sidra,
Okay sir, very very effective.
Thank you Kamran, बहुत अच्छी प्रेजेंटेशन रही, बहुत अच्छी ट्रेनिंग रही। इंशाल्लाह हम अपना असाइनमेंट करेंगे कंप्लीट और फिर अ, आपको बताएंगे और आप हमें फीडबैक देंगे हमने क्या सीखा आपसे।
जरूर,
It was very interactive interesting session.
Thank you,
Ji thank you very thank you
Thank you sir, thank you much sir. Thanks so much, sir. It's very effective and informative session. Sir, I think in future ऐसे सेशन मजीद होने चाहिए क्योंकि बहुत इम्पोर्टेंस हैं कोलैबोरेशन के लिए। Thanks so much sir.
जज़ाकल्लाह, thank you very much. Ji ma'am Tooba आप।
Thank you ji thank you Kamran साहब बहुत अच्छा रहा सेशन और थर्ड डे तो काफ़ी स्मूथ रहा। कल थोड़ा सा इशू हुआ था लेकिन फिर भी उसमें भी लर्निंग थी कि हमने कहाँ पे आगे कैसे जाना है।
जी
तो बहरहाल बहुत अच्छा रहा, तीनों दिन ही बहुत अच्छे रहे और इसने एक मोटिवेशन भी दी है कि हमें किस तरह से मूव करना चाहिए towards more collaborative and interactive जो हमारे लर्निंग और टीचिंग की जो अ, अच्छी हमारे पास इस टाइम वैरायटी है जिस पे हम जा सकते हैं, तो बहुत अच्छा था। थैंक यू वेरी मच। और इंशाल्लाह हम वीकेंड के ऊपर कोशिश करेंगे कि असाइनमेंट्स को कंप्लीट कर लें, और अगर हमें कहीं पे कोई हेल्प चाहिए होगी तो हम आपको तंग करेंगे।
ज़रूर ज़रूर, thank you, जज़ाकल्लाह।
Thank you, thank you very much. अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफ़िज़। जी मैम हुमा, आप कुछ कहना चाहेंगे?
Sir, it was a very interactive session. All three days were so much full of learning और एक नई डायमेंशन थी जो हमने सीखी। एंड पर्सनल लाइफ में क्योंकि मेरा एजुकेशनल टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, as I am looking forward to my PhD, तो मुझे उसके लिए काफ़ी जो है ना वो कंटेंट मिल रहा है। So thank you so much इसको इंट्रोड्यूस करवाने के लिए और हमारी हमें पार्टिसिपेट करवाने के लिए। Thank you so much.
जज़ाकल्लाह, थैंक यू वेरी मच, जज़ाकल्लाह। जी, anybody wants to add any feedback or otherwise uh, it's all done from my side. Uh, if you want to leave you can leave. इंशाअल्लाह ताला मुलाकात रहेगी, कोलैबोरेशन रखें और इस तरह के नए टूल्स हम सीखते रहेंगे और कुछ आप लोग से सीखेंगे, कुछ जो मुझे आते हैं इंशाअल्लाह ताला I will try my best उस पर अपना डेवलप करें। मैं पिछले दो एक साल से यूज़ करूँ प्रेजी एंड अमेजिंगली इवन मैं इसको पहले फ्री वर्जन यूज़ कर रहा था, फिर मैं पिछले एक दो सालों से मैं खुद पे करके मैं आप कह लें कि जो थ्री डॉलर वाला है वो भी इतना ज़्यादा नहीं है, मतलब कि थ्री डॉलर आप उनको मल्टीप्लाई करें तो वो पाँच छः हज़ार सात हज़ार साल के जो इट्स नथिंग जो फीचर्स मिल रहे थे, ठीक है। सो आप बल्कि अप्रोच किया, आप इसको नाइन्टी डेज वाला ट्रायल को एक्सप्लोर करें, यूज़ करें, इवन ऑफिशियली परचेज किया भी जा सकता है डिपार्टमेंट्स के थ्रू भी, उसके जो पब्लिक लाइसेंस टीम लाइसेंस है। So that's it, thank you very much, अल्लाह हाफिज़।